नमस्कार, आज मैं फिर आपसे रूबरू हूँ Inequality के कंटेंट के साथ। कैसे हैं आप सभी लोग? कल का वीडियो आप लोगों ने देखा, आप लोगों को समझ में आया, बेसिक्स आप लोगों ने क्लियर किए, तो आप इसके दूसरे वीडियो के साथ मैं आज आपके सामने फिर रूबरू हो रहा हूँ। जो सदस्य आज जुड़ेंगे उनको आज की बात समझ में नहीं आएगी जब तक कि वो कल का बेसिक वीडियो क्लियर नहीं करेंगे। आज मैं आपको टेबुलेशन और कैसे प्रश्न हल होते हैं इन दोनों के ही बारे में बताने चल रहा हूं, और आज से हम लोगों के प्रश्न हल होने प्रारंभ हो जाएंगे। पढ़ाई लिखाई शुरू करने से पहले कुछ बात आपसे कर लूं। कैसे हैं? कोरोना का प्रभाव बढ़ता जा रहा है, हम सभी लोगों को सुरक्षित लेने की जरूरत है, रहने की जरूरत है, लोगों की सहायता करने की जरूरत है। मेरा आप सभी लोगों से अनुरोध है, target with Alok online institute की तरफ से मैं आप सभी लोगों से विनम्र अनुरोध करता हूं कि आप सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा पालन करें, आप घर में लॉकडाउन रहें और target with Alok online institute इस कठिन समय में जितना ज्यादा से ज्यादा हो सकेगा Alok सर के कुशल निर्देशन में हम लोग हम लोग न केवल सामाजिक सेवा कर रहे हैं, बल्कि मैं पूरा प्रयास कर रहा हूं कि ये जो बहुमूल्य समय आपका है, आपका ये बहुमूल्य समय बिल्कुल भी खराब ना हो। जो समय आपका मिल, आपको मिला है इसमें भी कुछ ना कुछ आप अर्जित करते रहें। एक वैकल्पिक जो व्यवस्था है इस तरीके की, ये घर के बगल में की है, जब तक वहां पे आवागमन अलाउ हो पा रहा है किसी तरह बच बचा के मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं। जिस दिन परिस्थितियां इतनी विपरीत हो जाएंगी कि कुछ कर ही नहीं सकते, बिल्कुल लॉक हो जाएंगे या मेडिकल इमरजेंसी ऐसी कोई ऐसी बात आई तो फिर होगा, लेकिन जब तक मन में वो है मैं लगभग लगभग डेली आपके सामने उपस्थित रहूंगा और लगातार अच्छे कंटेंट के साथ उपस्थित रहूंगा, ताकि इस कठिन समय की यादें भी हम लोग संजोएं कि इस कठिन समय में भी हम लोगों ने पढ़ा था। Inequality हम लोग पढ़ रहे थे, जल्दी ये समय बीतेगा, जल्दी ही अंधेरा बीतेगा, हम एक नए समय में आएंगे, हम फिर से खुशी होंगे, हम फिर से प्रसन्न होंगे, हम फिर से पढ़ेंगे लिखेंगे, चैन लेंगे और एक सुंदर देश हमारा फिर से दिखेगा, सुंदर समाज दिखेंगे, सुंदर परिवार दिखेंगे। एक बार उन सभी लोगों को मेरी तरफ से ग्रैंड सैल्यूट और मैं सम्मान प्रेषित करता हूं जो पुलिस वाले, जो डॉक्टर, जो स्वास्थ्यकर्मी, जो सफाई कर्मी, लगातार एसेंशियल सर्विस से जुड़े हुए जो सभी व्यक्ति जो हमारी सेवाओं में लगे हुए हैं, वो सर्व कर रहे हैं हमको, ताकि सुचारू रूप से ये व्यवस्थाएं चल सकें, सरकार की व्यवस्थाओं को हम तक पहुंचा रहे हैं। मैं उन सभी लोगों के प्रति संस्थान की तरफ से अपना जो है जो सत्सम्मान प्रेषित करता हूं हाथ जोड़ के, और आप सभी लोग भी उन सभी लोगों को ग्रैंड सैल्यूट करें। ऐसे लोग हमारे हीरो हैं, हमने अपने हीरोज को यहाँ पे देखा है। आइए, कल हम लोगों ने बेसिक्स पर बात की थी Inequality के। वो बेसिक्स पर बात करने के बाद, जैसे कि मैंने आपसे कहा था, पांच चीजें मैंने आपको बताई थी कल, क्या कि समान प्रतीकों के साथ जो निष्कर्ष होते हैं वो हमेशा सत्य होते हैं, असमान प्रतीकों के साथ जो निष्कर्ष हमेशा होते हैं, असमान प्रतीकों के साथ जो निष्कर्ष होते हैं वो असत्य होते हैं। फिर मैंने बताया था बराबर का जो निशान है वो समान प्रतीकों के साथ हमेशा सत्य निष्कर्ष देता है। फिर मैंने आपको बताया था बराबर का निशान जो असमान प्रतीकों के साथ हमेशा असत्य निष्कर्ष देता है। और लास्ट मैंने आपको बताया था कि अगर बराबर दो चिन्हों के बीच में लगा हो तो हम दोनों चिन्हों का स्थान क्या कर सकते हैं, बदल सकते हैं, दोनों कंटेंट का स्थान बदल सकते हैं। और मैंने आपको एक और चीज बताई थी कि यदि ए और बी ऐसे दो निशान हो और इन दोनों ही निशानों को निष्कर्ष में दे दिया जाए ए बराबर बी और ए छोटा है बी से या बी बड़ा है ए से, तो मैंने आपको बताया था कभी भी ऐसे निष्कर्ष एक साथ सही नहीं हो सकते, क्योंकि दोनों ही निशान हैं तो 50% इसके सही होने की संभावना होती है और 50% इसके सही होने की संभावना होती है। दोनों ही संभावनाओं में ये स्थिति जो होती है वो इधर और की स्थिति बन जाती है। तो हम कहते हैं या तो निष्कर्ष एक सही होगा या तो निष्कर्ष दो सही होगा। इतनी बातें मैंने बेसिक वीडियो में आपसे डिस्कस की थी और आज अब बात है कि हमें जो है इसको क्या करना है, हल करना है। कैसे हम Inequality को आसानी से हल करते हैं। यूपीएसआई, बैंक पीओ, एसएससी, बीईओ, सीसेट के कोई भी एग्जाम हो, लगातार आपसे कमीशन भी अब जो है अधीनस्थ आयोग भी आपसे Inequality के सवाल पूछने लगा। तो आगे की तैयारी के लिए टॉपिक आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और आप इसको तैयार करते हुए चलेंगे। एक बात, Inequality की सीट <coughs> क्षमा करिएगा, Inequality की सीट नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने कल भी बताया था, आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। जो सवाल मैं आपको 50-55 करवा रहा हूं वो सारे सवाल आपकी सीट में है। तो आज मेरी तरफ से आपका होमवर्क है कि आज मैं जो सवाल बताऊंगा उनके आधार पर आपको शेष बचे हुए सवालों को भी वहां पे क्या करना है, हल करना है। आइए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। देखिए, जो पहला सवाल आपकी सीट में है उसमें ये आपको इंस्ट्रक्शंस यहां पर दिए गए हैं। क्लियर? अब इन इंस्ट्रक्शंस के आधार पर हम कैसे जो है क्या बनाएंगे बताइए, कैसे हम टेबल बनाते हैं, और यही टेबल अगर हम बना लेते हैं तो हमारे लिए सवाल आसान हो जाते हैं, और कैसे हम इस टेबल को यूज करते हैं अपने सवालों में। देखिए, जब भी कोई सवाल आता है तो टेबल बनाना अनिवार्य शर्त होती है, और अगर हमने टेबल बना ली तो ये माना जाता है कि 75% सवाल हमने हल कर लिया। कैसे टेबल बनती है? किन्हीं भी दो कंटेंट को आपको कंपेयर करना है तो आप जब टेबल बनाइए तो क्या करिए, 5 बार एक कंटेंट को एक बार लिख लीजिए। ध्यान से समझिएगा टेबल कैसे बनती है। 5 बार एक कंटेंट को एक साथ लिख लीजिए, जैसे हमने लिखा P P P P P, एक तरफ एक ही कंटेंट को लिखना है बहुत आसानी से, और दूसरी तरफ हमने यहां पे लिख लिया Q Q Q Q और Q।
आप ए और बी भी ले सकते हैं। अगर एक तरफ आप ए लिखें तो एक तरफ आप बी लिखें, है ना। ये पहला सवाल है आपकी सीट का, और उसमें ये निर्देश आपको दिए गए हैं, इन्हीं निर्देशों के आधार पर हम लोग टेबल बनाते हैं। क्लियर? तो आपने एक तरफ लिख लिया पी क्यू, या हम ए बी लिख लें, या आपको जो भी मन करे वो लिख लीजिए। दो कंटेंट, एक कंटेंट एक तरफ, एक कंटेंट एक तरफ। <clears throat> इसके बाद जो भी पांचों चिन्ह होते हैं आप यहाँ पे इस कंटेंट में लगा दें, कोई सीक्वेंस की जरूरत नहीं है, कोई चिन्ह भी कहीं भी लगा सकते हैं, बस उन पांचों चिन्हों का आना यहाँ पे जरूरी है। जैसे एक चिन्ह होता है, दूसरा चिन्ह होता है, तीसरा चिन्ह होता है, चौथा चिन्ह ये होता है और पांचवा चिन्ह ये होता है। पहले क्या करना है, एक तरफ एक कंटेंट, दूसरी तरफ दूसरा कंटेंट। फिर क्या करना है, पांचों चिन्हों को यहाँ पे लगा देना है और इसके बाद इन सबको एक टेबल बना देनी है। और टेबल कैसे बनानी है मैं आपको बताता हूं, और इसके बाद आपको इसको पढ़ना है। चलिए, अब इन संकेतों के आधार पर जो चिन्ह इन संकेतों के आधार पर दिए गए उनको यहां दे देना। क्या लिखा है, पी परसेंटेज क्यू का अर्थ है, इस एरो का मतलब है का अर्थ है पी क्यू से छोटा नहीं है। तो देखिए इस परसेंटेज के चिन्ह ने एक चीज क्लियर कर दी कि पी क्यू से छोटा नहीं है। तीन कंडीशन होती है, क्या, छोटा, बराबर, बड़ा। अगर एक कंडीशन स्पष्ट हो गई तो दो कंडीशन बनी बची नहीं, और दो कंडीशन स्पष्ट हो गई तो एक कंडीशन बची नहीं। जैसे मैंने कहा मैं आपसे छोटा नहीं हूं, एक बात तो मैंने क्लियर कर दी, मैं आपसे छोटा नहीं हूं। अब दो बातें बची हैं, या तो हम और आप बराबर हो सकते हैं या आप मुझसे बड़े हो सकते हैं। मैं आपसे छोटा नहीं हूं, इसका मतलब है या तो हम और आप बराबर हो सकते हैं या मैं आपसे बड़ा हो सकता हूं। क्लियर है? एक कंडीशन जब भी क्लियर होती है तो दो कंडीशन बची रहती है, बस इतना ही सेंस लगाना है। देखो पी परसेंटेज क्यू का अर्थ है पी क्यू से छोटा नहीं है, इसका मतलब दो बातें बची, बची हैं कि या तो पी क्यू से बड़ा होगा या तो बराबर होगा। तो देखिए इस वाले चिन्ह में दिख रहा है पी क्यू से छोटा नहीं है, मतलब या तो पी क्यू से बड़ा है या तो बराबर है। तो इस चिन्ह को हम क्या कहेंगे, परसेंटेज। क्लियर है? अब देखो दूसरे में क्या लिखा है, पी क्यू से बड़ा नहीं है। एक बात क्लियर हो गई, क्या नहीं है, बड़ा नहीं है। इस चिन्ह का मतलब है पी क्यू से बड़ा नहीं है। तो दो कंडीशन छोड़ दी, क्या बताओ, या तो पी क्यू से छोटा होगा या तो पी क्यू के बराबर होगा, बड़ा नहीं है। तो इसका मतलब है ये देखिए इस कंडीशन में या तो पी क्यू से छोटा या तो बराबर, तो इस कंडीशन को क्या कह दिया, हैश कह दिया। तीसरी बात कल सब बताया था, पी डॉलर क्यू का अर्थ है, अब देखिए दो कंडीशन क्लियर कर दी, पी ना तो क्यू से छोटा है और ना ही समान, समान का मतलब होता है बराबर। अब देखो दो क्लियर कर दी, ना तो छोटा है और ना ही समान है, बराबर है। तो भैया छोटे भी नहीं हो बराबर भी नहीं है, तो क्या हो गए, बड़े हो गए। तो यहां पे क्या है, पी क्यू के बराबर है। तो ये बताओ कंडीशन क्या हो गई हमारी, डॉलर, है ना। पी ना तो क्यू, सॉरी P ना तो क्यू से छोटा है और ना ही बराबर है, इसका मतलब क्या हो गया, ना तो छोटा है ना तो बराबर है, तो पी क्यू से क्या है, बड़ा है, तो ये कंडीशन क्या होगी, डॉलर। चौथा, पी स्टार क्यू का अर्थ है पी ना तो क्यू से बड़ा है और ना ही बराबर, ना तो बड़ा है ना ही बराबर। तो भैया अगर ना तो बड़ा है ना ही बराबर, इसका मतलब क्या है बताओ, छोटा है, तो ये क्या हो गया बताओ, स्टार हो गया। और लास्ट है पी ओमेगा डेल्टा, जो भी आप पढ़ते हो, पी ओमेगा क्यू का अर्थ है पी ना तो क्यू से बड़ा है और ना ही छोटा है, ना तो बड़ा है और ना छोटा है, तो क्या है, बराबर है। तो ये देखिए क्या हो गया, ओमेगा। यही पांचों चिन्ह आते हैं। एक बार आपने टेबल अगर सेट कर ली, हमेशा इन निर्देशों के आधार पर आपकी ये टेबल बनेगी और निर्देशों के आधार पर ये एक हमेशा हर सवाल में एक रहेगा, ये चिन्ह बदल जाएंगे। परसेंटेज का चिन्ह कहीं पे कुछ प्रदर्शित करता है, कहीं पे कुछ प्रदर्शित करेगा, और जैसे ये चिन्ह बदल जाएंगे इसका मतलब ये है फिर सवाल आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगे, बहुत क्लियर हो जाएंगे, फिर आपको इसमें कोई भी समस्या नहीं होगी। क्लियर? तो यहां पे देखिए साफ-साफ यहां पे क्या लिखा है, पी परसेंटेज क्यू का अर्थ है पी क्यू से छोटा नहीं है, तो हमने कहा या तो बड़ा है तो बराबर। यही टेबल एक आपको बनानी है, फिर आराम से आप इन निर्देशों के आधार पर सवाल हल कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको बताता हूं। अब देखिए यही टेबल बनी है। अब इस टेबल के आधार पर आपकी जो सीट है उसमें पहला सवाल मैं लिख रहा हूं, कैसे हल करते हैं। कथन है, अब ध्यान से समझिए, पहले सवाल का कथन है। चलिए आइए, क्या कथन है पहले सवाल का, के डॉलर आर, बिल्कुल बेसिक से चलते हैं। आर ओमेगा डब्ल्यू कथन दिया है, फिर दिया है डब्ल्यू हैश टी, है ना, डब्ल्यू हैश टी। अब निष्कर्ष दिए गए हैं इसी के नीचे दो निष्कर्ष दिए गए हैं। निष्कर्ष पहला है आपका टी परसेंटेज आर, क्लियर। थोड़ा और नीचे निष्कर्ष लिखते हैं, आसानी होगी। क्या लिखा है पहला निष्कर्ष, टी परसेंटेज आर, है ना, और दूसरा निष्कर्ष है के डॉलर डब्ल्यू, के डॉलर डब्ल्यू। कैसे हल करेंगे, तो देखो पहले तो ये चाइनीज लैंग्वेज लिखी और हमें चाइनीज पसंद नहीं है, हम सभी लोगों को चाइनीज पसंद नहीं है, तो पहले तो <clears throat> इस चाइनीज लैंग्वेज को हम देसी में बदल लेंगे, क्योंकि देखिए के डॉलर आर, तो डॉलर का चिन्ह तो हमें बताता है कि इसका मतलब ये है, तो हमने लिख लिया के और डॉलर की जगह क्या लिख लिया, बड़ा है आर से। आराम से हमने किया भाई, इस चिन्ह का मतलब डॉलर का यहां पे ये था, तो हमने इस चिन्ह को नीचे लगा लिया। दूसरा है ना, अब देखो दूसरा क्या लिखा है यहां पे, आर ओमेगा डब्ल्यू, अब ओमेगा का क्या मतलब है? बराबर, ये बराबर है तो हमने आर बराबर डब्ल्यू कर दिया। अब डब्ल्यू हैश टी, अब बताओ डब्ल्यू और टी के बीच में जो हैश है, इस हैश का मतलब क्या है बताओ? तो आप कहेंगे डब्ल्यू का हैश का मतलब है डब्ल्यू छोटा है या बराबर है किससे? टी से। अब मैंने आपको बताया था बेटा कि जब भी बराबर का निशान लगा हो तो हम इस समीकरण को दो प्रकार से लिख सकते हैं। क्या बताओ? के, और जिन दोनों चिन्ह के बीच में बराबर लगा हो उसका निशान बदल देते हैं। या तो हम समीकरण को ऐसे लिख लेंगे या तो हम इस समीकरण को ऐसे लिख लेंगे बराबर आर. अभी मैं और आसान कर दूंगा, एक बार समझ लीजिए, और टी। मतलब हमारे कहने का आशय ये था कि जो ऊपर आपके चिन्ह थे, कैसे डॉलर का चिन्ह ये था, है ना, डॉलर का चिन्ह मैं कलर बदल के लिखूं तो आपको ज्यादा समझ में आएगा। चलिए, डॉलर का चिन्ह ये था, है ना, चलो इसका बराबर था और इसका चिन्ह क्या था, था। टेबल से हमने आरोपित कर दिए उनके नीचे। अब टी परसेंटेज आर, इसको भी हम हिंदी में लिख दें। परसेंटेज का मतलब क्या होता है बताओ बेटा? तो आप कहेंगे टी बड़ा है या बराबर है आर के, यही तो होता है, हमने बदल दिया। और के डॉलर डब्ल्यू का क्या मतलब है बताओ, डॉलर का मतलब क्या होता है? तो आपने क्या कहा, के बड़ा है डब्ल्यू से। ये पूरी समरी मिल गई हमें कि ये हमारे कथन हैं, चिन्ह हमने बदल दिए और कथन के बाद ये हमारा पहला निष्कर्ष है और ये दूसरा निष्कर्ष है, ये हमें निष्कर्ष मिल गया। अब हमें वही समान असमान सत्य सत्य प्रतीकों के आधार पर इन निष्कर्षों की कुंडली बता देनी है, हमारा काम हो जाएगा। कैसे? अब देखिए, पहला रिलेशन चाहिए टी और आर के बीच में, है ना। तो आप अगर समीकरण के कथन के इस हिस्से को देखें बेटा, तो टी और आर के बीच में जो रिलेशन चाहिए, टी बड़ा है या बराबर है आर से, ये स्पष्ट यहाँ पे दिख रहा है। और पूरा रिलेशन ही कथन में अगर मिल गया तो ये कथन क्या है बताओ, सत्य है, क्योंकि पूरा निष्कर्ष ही कथन में हूबहू मिल गया। और दूसरा हमारा क्या है बताओ, के बड़ा है डब्ल्यू से, तो ये निष्कर्ष जो यहाँ था वो हमें यहाँ मिल गया, के बड़ा है डब्ल्यू से, तो ये हमारा क्या हो गया, सत्य हो गया। तो दोनों ही निष्कर्ष हमारे क्या होंगे, सत्य होंगे। टेबल कैसे बनाते हैं मैंने आपको बताया, और जब एक बार आपकी टेबल बन जाएगी तो केवल आपको सिंबल्स को कन्वर्ट करना है, और जैसे आप सिंबल्स को कन्वर्ट कर लेंगे तुरंत आपका काम यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। क्लियर? और हमने सिंबल्स को कन्वर्ट किया और ये आपकी सीट का जो पहला प्रश्न था वो क्लियर हो गया। दोनों ही निष्कर्ष सत्य होंगे। क्लियर? चलिए आइए अब दूसरे सवाल को देख लेते हैं एक बार। टेबल तो वही है, उम्मीद है कि सबको समझ में आ चुका होगा। आइए, अब लाइव तो है नहीं, रिकॉर्डेड क्लास है, तो मैं आपके कमेंट घर बैठ के पढ़ रहा हूं, क्योंकि लाइव की व्यवस्था तो है नहीं, नेट कनेक्शन तो है नहीं कि मैं आपके सामने लाइव हो जाऊं। तो रिकॉर्ड करने के बाद मेल करता हूं क्लास, और मेल करने के बाद किसी तरह बनती है। और एक और बात, ये सीट में इस समय खुद ही टाइप कर रहा हूं सारी, तो थोड़ी बहुत गलतियां हों तो उसे आप जो है थोड़ा सा देखिएगा कि सर खुद ही कंप्यूटर पर टाइप कर रहे हैं, इसलिए दिक्कत है। और कल परसों से मैं जीएस की भी कुछ क्लासेस के साथ आपसे मिलूंगा प्रैक्टिस सेशन में। मैं अपनी तरफ से पूरा प्रयास कर रहा हूं कि लगातार जो है कुछ ना कुछ मेरी तरफ से आपको इस जो है समय में जाए। क्लियर? आइए दूसरा सवाल लिखते हैं हम। लिखा है एच परसेंटेज आर, क्लियर? फिर लिखा है आर हैश के, समझिएगा। तीसरा लिखा है के डॉलर बी। चलो अब निष्कर्ष दिए गए हैं, क्या दिए गए हैं बताओ? बी स्टार आर पहला निष्कर्ष है, और दूसरा निष्कर्ष है यहां पे के डॉलर एच, है ना। ये दो निष्कर्ष दिए गए हैं, B star R K dollar H. तो अब हमें क्या करना है, जल्दी जल्दी से हमें वही करना है, आप लोग भी लगाना शुरू करें। कल मैंने कहा था कि पेपर लेके बैठिएगा। अब चलो पहले इसको अपनी भाषा में बदलते हैं। कथन तो अभी चाइनीज में लिखा है, हिंदू है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा, इसको पहले हिंदी में लेके आते हैं। एच परसेंटेज आर, इसका मतलब क्या हो गया, एच बड़ा है या बराबर है आर से, परसेंटेज का मतलब वहां से ले लिया। आप बताओ, फिर लिखा है आर हैश के, तो इस हैश का मतलब क्या हो गया, तो अब मैंने कहा ये हो गया है इसका मतलब। और फिर क्या लिखा है बताओ, के डॉलर बी, और डॉलर का मतलब क्या हो गया, के बड़ा है बी से। अब यहां पे केवल बराबर का निशान तो है नहीं, तो हमें समीकरण को दो तरीके से लिखने की जरूरत भी यहां पर नहीं है। क्लियर? अब हमें डायरेक्ट लिखना है, तो लिखो, लिखा है बी स्टार आर, है ना। बी स्टार आर अगर यहां पे लिखा है तो अब स्टार का मतलब यहां पे समझ लेते हैं। स्टार का मतलब बताओ क्या होता है, तो हम कहेंगे बी छोटा है किससे, आर से। दूसरा के डॉलर एच अगर यहां पे लिखा है तो के डॉलर एच का मतलब क्या होगा बताओ, तो डॉलर का मतलब होगा यहाँ पे के बड़ा है किससे बताओ, एच से। यही होगा कि नहीं, वहां से डॉलर ले लिया। अब हमें पहला रिलेशन देखिए, अब पहले दिन के बेसिक्स से यहाँ पे बाबू काम करेंगे। पहले दिन के जो बेसिक्स हम लोगों ने क्लियर किए थे वो ही काम करेंगे। पहला रिलेशन हमें चाहिए बी और आर के बीच में, देख पा रहे हैं आप लोग। चलो अब बी और आर के बीच में हमें ट्रेवल करना है और देखना है कि चिन्ह समान है कि असमान। तो देखो बी और आर के बीच में जब हमने देखा तो हमें एक ऐसा सिंबल चाहिए था जिसका मुख आर की तरफ खुला हो और बी की तरफ बंद हो, और यहां पे ये दोनों प्रतीक एक दूसरे के असमान हैं, एक दूसरे को पीठ दिखा रहे हैं, एक दूसरे की तरफ इस तरीके से आ रहे हैं, देख रहे हैं। और जब भी प्रतीक बेटा असमान होते हैं तो हमारे निष्कर्ष क्या होते हैं, असत्य होते हैं। तो पहला निष्कर्ष क्या है, असत्य। बहुत दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, सीधे हल करिए। दूसरा हमें किस किस के बीच में चाहिए, के और एच के बीच में चाहिए। तो देखो के और एच के बीच में अगर हम यहाँ पर आए तो ये एच है और ये के है, इन दोनों के बीच में भी देखो हमें क्या चाहिए, के की तरफ खुला एच की तरफ बंद, ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हों, चाहे ऐसे विपरीत हो जाए और चाहे ऐसे विपरीत हो जाए। इसका मतलब है अगर ऐसे हैं तो भी विपरीत हैं और अगर ऐसे हैं तो भी विपरीत हैं, और अगर ऐसे हैं तो क्या है, समान है, और ऐसे हैं तो क्या है, समान है, है ना। तो विपरीत है और विपरीत जब होते हैं तो निष्कर्ष क्या होते हैं, असमान होते हैं। तो दोनों ही निष्कर्ष क्या है बताओ, असत्य है। अगर यहीं पर मैं एक निष्कर्ष अपनी तरफ से आपको बेटा दे दूं कि H जो है, मैं लिखूं H बराबर है K के, तो H से लेके K तक की जर्नी में ये जो बराबर का निशान है आपको कॉमन दिख रहा है, आप इसको सही मत करिएगा, क्योंकि मैंने बताया है असमान प्रतीकों के साथ, असमान प्रतीकों के साथ कभी भी बराबर का निशान सत्य निष्कर्ष नहीं देता। असमान प्रतीकों के साथ कभी भी बराबर का निशान सत्य निष्कर्ष नहीं देता, तो ये निष्कर्ष भी हमारा क्या होगा, असत्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा, असत्य हो जाएगा। क्लियर हुई आपको बात? आइए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आइए क्लियर हुई ये बात। चलो तीसरा सवाल लेते हैं। अब तक तो स्पष्ट हो गया होगा, अब इसका उत्तर जल्दी से आप लोगों को देना है। मैं ये चाहूंगा कि इसका उत्तर जल्दी से आप लोग दें। चलो बी ओमेगा वी, ये आपकी सीट का क्वेश्चन नंबर तीन है, है ना। फिर लिखा है बी परसेंटेज एम और फिर लिखा है M dollar J, M dollar J, तीन लिखा है। निष्कर्ष लिखा है जे स्टार बी। आज बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर करना है इस मामले को। और अभी लिखा है एम हैश बी। मैं कह रहा हूं जो सीट मैं आपको हल करा रहा हूं, इस सीट को आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं, आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। और आज आपका होमवर्क है पूरे सवाल आपको लगा के नीचे इसी के कमेंट बॉक्स में अपने आंसर सीक्वेंस वाइज देने हैं। और जो जो सवाल आपको आज नहीं आएंगे, कल मैं आज आपके आंसर्स के हिसाब से देखूंगा और कल मैं आपको पूरे सवाल यहाँ पे हल कराऊंगा। क्लियर? जो प्रॉब्लम्स आपकी होंगी आप वो भी कमेंट में लिखेंगे कि ये दिक्कतें हैं, तो मैं सब कुछ वहां पे आपको क्लियर करूंगा। आइए अब देखो इसको बदलते हैं अपनी भाषा में, तुरंत इसको लेके आते हैं अपनी भाषा में, है ना। तो बी ओमेगा बी का मतलब क्या होगा बताओ? तो आप कहेंगे कि ओमेगा का चिन्ह बराबर दिखाता है, तो हम कहेंगे बी बराबर है वी के। चलो कोई दिक्कत नहीं। बी परसेंटेज एम का क्या मतलब है? तो आप कहेंगे परसेंटेज का मतलब है बड़ा या बराबर है किसके, एम के, ठीक है। और एम डॉलर जे का क्या मतलब होगा? तो डॉलर का मतलब है एम बड़ा है किससे बताओ, जे से। तीनों बातें हो गई, तीनों बातें यहाँ पे स्पष्ट हो गई। एम बड़ा है बताओ किससे, जे से। अब देखो अगर ये तीनों ही बातें यहाँ पर स्पष्ट हो चुकी हैं, क्लियर हो चुकी हैं, तो अब आप मुझको एक बात बताइए कि यहां पर कि इसको भी बदल लिया जाए। J star B, J star B का मतलब क्या है बताओ? जे छोटा है किससे? वी से, या बी बड़ा है जैसे, और एम हैश बी, तो इसका मतलब क्या है? एम छोटा या बराबर है किससे? वी से। अब पहला रिलेशन हमें किसके बीच में चाहिए? अब देखो ये बराबर का निशान है तो हम इसके स्थान को बदल सकते हैं। हमने बताया था आपको कि जब भी बराबर का निशान हो तो इस समीकरण को दो प्रकार से लिखा जा सकता है, तो बदल लीजिए। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे बताओ? V बराबर B, M और J। अब गौर से बुद्धि लगाओ, जैसे ही आपने इस समीकरण को बदला आपका आंसर क्लियर हो गया। अब गौर से देखियो, ये जो आपको चाहिए था क्या बताओ, B बड़ा है या बराबर है M से, तो ये पूरा समीकरण अब आपको यहां से दिखने लगा, दिखने लगा हूबहू रखा है कथन में, तो ये निष्कर्ष क्या है? सत्य है, क्योंकि हमें कथन से मिल रहा है। अब गौर से देखिए, दूसरा संबंध चाहिए आपको जे और बी के बीच में, तो जे और बी के बीच का संबंध यहां से निकल जाएगा ट्रेवल करने का। आपको एक ऐसा चिन्ह चाहिए जिसका मुख बी की तरफ खुला हो और जे की तरफ बंद हो। तो इस ट्रेवल में आप यहां से यहां तक देखना है, ये देखिए कॉमन है, और जब भी सिंबल कॉमन होता है तो निष्कर्ष क्या होता है? सत्य होता है। तो ये निष्कर्ष क्या है बताओ? सत्य है। तो यहाँ पे दोनों ही निष्कर्ष आपके क्या है बताओ? सत्य है। बात क्लियर हुई कि नहीं हुई बताइए। आप बताइए Inequality आसान लग रहा है कि नहीं लग रहा है अभी? लेकिन इसमें बहुत वैरायटी के सवाल हैं जो मैं आपको लगवाने वाला हूं, बहुत सारी वैरायटी के सवाल है। अब ये आप ये बताइए, क्या बेसिक कॉन्सेप्ट में ये बात आपकी क्लियर हो पाई है कि नहीं हो पाई, ये बताइए, क्लियर है आपको? बताइए। चलो एक सवाल और इसका लेते हैं, फिर एक अलग तरह का सवाल आपको कराते हैं। आइए, मुझे पूरी उम्मीद है कि अब तक आपको चीजें समझ में आने लगी होंगी। एक सवाल और लेते हैं हम लोग। चलो, के स्टार टी, के स्टार टी जो आपकी जो है जो है पांचवा सवाल है। फिर लिखा है टी डॉलर एम, फिर लिखा है एम ओमेगा जे। ठीक, चलो दो निष्कर्ष दिए गए हैं, लिखते हैं जे स्टार के और लिखा है जे स्टार टी। आइए, जे स्टार के और जे स्टार टी। आइए अब गौर से देखिए, यहाँ पर देखते हैं। अब के स्टार टी को पहले देखते हैं, तो स्टार का मतलब क्या है बताओ? के छोटा है टी से, टी डॉलर एम, इसका मतलब है टी बड़ा है एम से, एम बराबर है जे के। अब देखो, अगर ये बराबर का निशान आ गया तो मैंने कहा था कि इस समीकरण को आप दो प्रकार से लिख सकते हैं, तो या तो हम इसको ये लिख लें या तो हम इसको ये लिख लें, के टी जे बराबर एम। इतना तो समझ चुके हैं। अब जे स्टार के का मतलब क्या है बताओ? <clears throat> जे स्टार के का मतलब है कि जे के बड़ा है जे से, और जे स्टार टी का क्या मतलब है बताओ? टी बड़ा है जे से, है ना। देख लीजिए, अब आराम से आप बताइए, उत्तर कर दीजिए क्या उत्तर होगा। अब पहला संबंध आपको किस किस के बीच में चाहिए? जे और के के बीच में। तो देखो जे और के के बीच में संबंध बन नहीं सकता क्योंकि आपस में एक दूसरे के विरोध में सब खड़े हैं, इसका मतलब निष्कर्ष असत्य होगा। और दूसरा संबंध आपको किसके बीच में चाहिए? जे और टी के बीच में चाहिए। तो जे और टी के बीच में यहां से संबंध साफ साफ मिल रहा है और टी बड़ा है जे से, यहां से स्पष्ट हो जा रहा है टी बड़ा है जे से, इसका तो दूसरा क्या है? सत्य है, पहला क्या है? असत्य। तो जो चीजें हम लोगों ने कल क्लियर की थी वो चीजें हम लोगों को आज स्पष्ट हो रही हैं और टेबल के माध्यम से हम Inequality के सवाल आराम से लगा रहे हैं, है ना। टेबुलर तरीके से कैसे हम Inequality लगा सकते हैं मैंने आपको यहाँ पे क्लियर किया। क्लियर? तो ये तो इस तरीके के सवालों की बात हो गई जो आपकी जो है टेबुलर फॉर्म में इस सारणी पर आधारित होते हैं, लेकिन हमेशा सवाल एक जैसे नहीं आते। अब मैं आप लोगों से उम्मीद करूंगा कि इन सवालों को तो आप लोग होमवर्क में हल करेंगे, टेबल बनाने की कोशिश करेंगे, फिर कहीं असुविधा होगी तो कल मैं आपको पूरा एक एक सवाल इसका हल कराऊंगा। आप बिल्कुल बिल्कुल बेफिक्र रहें। कई प्रश्न आपके ऐसे भी होते हैं जिसमें टेबल बनाने की आवश्यकता नहीं होती। जैसे जो मैंने आपको सीट भेजी है, जैसे आप में से बहुत सारे लोगों के मेरे फेसबुक पे मैसेज आए, मैंने कल आपके वीडियो में अपनी आपको आईडी भी दिखाई थी फेसबुक, मैंने आपसे अनुरोध किया था कि आप लोग मुझसे फेसबुक पे जुड़ जाइए और वहां पे आपने जब मुझे मैसेज किए तो मुझे आपकी समस्याओं के बारे में पता चला कि आपकी कैसी समस्या है। क्लियर? तो आप देखिए, अब मैं कुछ अलग तरीके के सवाल आपको बताता हूं और फिर मैं आपको ये भी बताता हूं कि आप जो है मुझसे कैसे कनेक्ट हो सकते हैं वहां पर। ये मैंने सीट आपको भेजी है और इसी सीट का ये फॉर्म है। क्लियर? इस तरीके के इसी की देखिए, यही मैंने सवाल आपको एक एक करके लगवाए थे, यही आपके निष्कर्ष हैं जो मैंने वहां पे क्लियर किए थे। क्लियर? अब देखिए, ये सवाल तो हो गए। कई सवाल ऐसे होते हैं जिसमें आपको टेबल बनाने की जरूरत ही नहीं होती। जैसे मान लीजिए इस सीट में आपने ऐसे भी सवाल लिए होंगे जो सीधे हल हो जाते हैं, जो समीकरण पर बेस्ड होते हैं। क्लियर? देखो, जैसे बारहवां सवाल है, बारहवें सवाल में एक समीकरण दिया गया है, अगर हम लोग गौर से देखें ये अभिव्यक्ति है और हाँ, तो इस अभिव्यक्ति के आधार पर हमको ये बताना था कि कौन सा कथन सत्य है। तो बहुत सारी चीजों के उसमें ना जाते हुए सीधे इस पर बात करते हैं। देखिए, ये एक अभिव्यक्ति है, वो इस अभिव्यक्ति के आधार पर हमको ये बताना था कि कौन सा निम्न में से कौन सी अभिव्यक्ति <coughs> सत्य होगी। क्षमा करिए। तो देखो, आप देखो, मैंने आपको बताया था कि जी और के के बीच में, अब इसमें कोई टेबल बनाने की जरूरत नहीं है, सीधे चेक करना है। अब पहला जो संबंध है वो एच और एच और एच के बीच में है, तो ये तो कोई संबंध होगा नहीं, तो गलत होगा। दूसरा है जी बराबर एफ, तो देखिए जी बराबर एफ कभी हो नहीं सकता। अगर हम के को यहां कर दें और जी को यहां कर दें तो जी यहां से बड़ा होगा एफ से, तो अगर ये बड़ा हो सकता है तो बराबर कभी भी हो नहीं सकता।
F बड़ा है और बराबर है एच के। F और एच के बीच का सीधा संबंध क्या हमें मिल सकता है? कतई नहीं मिल सकता है, क्योंकि ये एच कभी भी यहाँ नहीं आ सकता, जी और के के स्थान तो बदल सकते हैं, इसका मतलब ये भी सही नहीं है। F बड़ा है और बराबर है जी से, F बड़ा है और बराबर है किसके? जी के। तो देखो ये F अगर यहाँ पर आ भी जाएगा, जैसे ये G अगर यहाँ पे आ जाएगा, तो G अगर यहाँ पे आएगा तो G बड़ा तो हो सकता है F के, लेकिन बराबर नहीं हो सकता। इसका मतलब है कोई भी अभिव्यक्ति इसमें से सत्य नहीं है। या हो सकता है कि मैंने टाइपिंग में h का एक मान, यहाँ पे h बराबर h ऐसी कोई अभिव्यक्ति होगी नहीं, ये मैंने गलत टाइप कर दिया हो। तो यहाँ पर अगर मान लीजिए मैं कुछ और लिख देता हूं, जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूं कि h, हाँ h छोटा है या बराबर है k की, तो ये अभिव्यक्ति आपकी सही हो जाएगी। मान लीजिए इस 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 ऑप्शन को ही मैं साफ कर दूं और इस ऑप्शन के यहाँ पे मैं पहला ऑप्शन ये दे दूं आपको, तो निश्चित रूप से अभिव्यक्ति सत्य हो जाएगी, क्योंकि k का जैसे यहाँ पे हम इंटरचेंज करेंगे ये समीकरण हमें मिल जाएगा, h छोटा या बराबर है k से, और ये अभिव्यक्ति क्या हो जाएगी, सत्य हो जाएगी। तो ऐसे जो सवाल होते हैं उनमें कभी भी बताइए हमें समीकरण बनाने की या टेबल बनाने की जरूरत नहीं होती, आराम से हम ऐसे सवालों को हल कर सकते हैं। जैसे एक और ऐसा सवाल हम लोग यहाँ पे लेने की कोशिश करते हैं। चलिए, ये सारे सवाल आपकी सीट में दिए गए हैं, क्लियर है? आइए चलिए, जैसे एक देखिए समझना, निम्न में से किस अभिव्यक्ति में इस, इससे आपको अच्छे से समझ में आएगा। हाँ, Z बड़ा है W से सत्य है। अब हमें W और Z के बीच में रिलेशन चाहिए, तो गौर से देखिए, ये W है और ये Z है, इन दोनों के बीच में देखिए ये सिंबल अनकॉमन जा रहे हैं, और जब भी सिंबल असमान हो तो ये कभी भी सत्य नहीं हो सकता, इसका मतलब इसमें यह सत्य होगा। अब देखिए ये Z है और ये W है, ये गौर से देखिए दोनों में असमान है सिंबल, असमान है कि नहीं? W से लेकर Z तक की जर्नी में इसका मतलब ये भी नहीं होगा हमें। अब देखिए ये Z है, ये W है, अब W से लेकर Z तक की जर्नी में हमें एक ऐसा सिंबल चाहिए जिसका मुख W की तरफ बंद हो, Z की तरफ खुला हो। तो गौर से देखिए यहाँ पे ये सिंबल तीनों में कॉमन है और इसका मुख Z की तरफ खुला है, अतः ये क्या होगा निष्कर्ष बताइए, सत्य होगा। क्लियर? यहाँ पे देखिए ये W और Z के बीच के सिंबल अनकॉमन है इसलिए असत्य है, और यहाँ पे W और Z के बीच के सिंबल अनकॉमन इसलिए असत्य है। तो तीसरी वाली अभिव्यक्ति क्या है बताइए, तीसरी वाली अभिव्यक्ति में रिजल्टेंट निकलता है कि ये क्या है, सत्य है। तो इस प्रकार से जो हमारे प्रश्न होते हैं हम आसानी से इन प्रश्नों को हल कर सकते हैं। कल के वीडियो में, कल की जब क्लास होगी तो जितने भी आपके प्रश्न हैं मैं आपको बारी-बारी से हल कराऊंगा। क्लियर है? बाकी अगर कोई भी समस्या, कोई भी बात होती है तो मैंने आपसे कहा था आप मुझे फेसबुक पर फॉलो कर लीजिए, Ravi P Tiwari कल भी बताया था, बहुत सारे लोगों ने, आप लोगों ने फॉलो किया, मैसेज किया, बहुत अच्छा लगा।
आप फेसबुक पर जाइए, Ravi P Tiwari सर्च करिए और वहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मैं आपसे फेसबुक से जुड़ना चाहता हूं, कृपया मुझे वहां पर फॉलो करें, क्लियर, ताकि वहां पर हम लोग एक नई नई तरीके से पढ़ाई लिखाई को आगे बढ़ा सकें, या फिर कोई ऐसा हो कि हम आपसे कनेक्ट ही ना हो पाए तो हम फेसबुक के माध्यम से भी आप लोगों की मदद कर सकें, है ना। चलिए, तो ये इसने अपना प्रेम हम लोगों को वहां पर फेसबुक पे आप जरूर दें, वहां पर जो है आप मुझसे जुड़ें ताकि आगे की गतिविधियां भी चलती रहे। अब जितने सवाल आपको आज क्लियर नहीं है, जैसे मान लीजिए इसके कई तरह के सवाल यहाँ पर ऐसे होते हैं, ऐसे यहाँ पर ये सवाल है जैसे निम्नलिखित अभिव्यक्ति किसमें, उसी प्रकार का एक सवाल है, आर बड़ा है एल से, निश्चित रूप से सही है। क्या है बताओ, आर बड़ा है एल से, सही कर लेते हैं। अब देखो यहां पर अब एन और आर, अब देखिए बुद्धिमानी क्या है, ये आर है, है ना। अब हमें चाहिए क्या, आर बड़ा है एल से, यहां पर एल बड़ा हो जाएगा आर से, इसलिए गलत है, है ना। यहां पर अगर हम एल यहां ले आते हैं, है ना, तो एल और आर के बीच के सिंबल अपोजिट हैं, इसलिए गलत है, सिंबल समान है। यहां पर अगर हम लोग देख लेते हैं तो ये अभिव्यक्ति आपकी बिल्कुल सही होगी, क्योंकि एल से लेके आर तक की जर्नी में जो सिंबल आपको आर की तरफ खुला हुआ चाहिए वो कॉमन है, तीसरा सही है। ये देखिए अनकॉमन है तो ये भी गलत है और ये भी गलत है। तो अब जब बेसिक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ तो आसानी से इस तरीके के सवाल आप हल कर सकते हैं। इस तरीके के सवाल हल करने में आपको बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा, क्योंकि इसमें आपको टेबल भी नहीं बनानी है। क्लियर, इसमें आपको सीधे सीधे सवालों को हल करना है। तो कल का वीडियो हम लोगों का और महत्वपूर्ण होने वाला है। कल हम लोग पूरे Inequality को क्लियर कर लेंगे। साथ ही साथ हो सकता है कि मैं जीएस के एक जबरदस्त प्रैक्टिस सेट के साथ भी आपसे मिलूं, चाहे वो पीसीएस की परीक्षा आप दे रहे हो, चाहे आरओ आरओ की परीक्षा दे रहे हो, चाहे बीओ की परीक्षा दे रहे हो, चाहे यूपीएसआई, एक कॉमन जीएस का प्रैक्टिस सेट व्याख्या सहित मैं आपके सामने लाऊंगा, जिसमें कुछ होमवर्क मैं आपको भी दूंगा और कुछ मैं भी करूंगा। ऐसी एक योजना मैं बना रहा हूं कि जब तक ये बंद है तो कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ आपका रिवीजन करा सकूं। तो आप अपना ख्याल रखें, अच्छे से रहें, स्वस्थ रहें। Target with Alok online institute यही कामना करता है, ईश्वर से प्रार्थना करता है। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। जान है तो जहान है, बहुत अच्छे से रहिए, ख्याल रखिए और मेरा पूरा भरोसा विश्वास है कि हम सभी लोग स्वस्थ रहेंगे। Thank you so much, love you all, take care. कल फिर मुलाकात करूंगा। धन्यवाद।